कई बार हम पूरे घर पूरे किचिन की सफाई पर तो ध्यान देते हैं पर यह जो एरिया सिंग के नीचे होता है उसकी सफाई पर ध्यान नहीं देते हैं जबकि सही बात यह है कि जो यहाँ पर नाली होती है इसके अंदर से बहुत सारे जर्म्स, कौक, रोच यह सब बाहर आक किचिन के अंदर फैल सकते हैं अगर हम इस एरिया को क्लीन नहीं करेंगे तो इस एरिया को क्लीन करना time to time बहुत जरूरी है रोच पॉसीबल नहीं हो तो वीक में एक बार जरूर क्लीन करें इसके नीचे कई बार होता है पानी टपकने से hard water stain लग जाते हैं जिसके सफाई के के लिए कई बार हार्पिक भी काम नहीं आता है तो इसे रगणने के लिए सैंड पेपर का भी यूज करें थैंक यू